Hello everyone, welcome to IFS। तो CSIR NET जून 2024 का स्कोर कार्ड एनटीए ने रिलीज़ कर दिया है और सबने अपने अपने मार्क्स देख लिए होंगे। पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी तीनों के अंदर है वो मार्क्स का टोटल, और उसके साथ में आपने देखा होगा कि percentile भी आपके स्कोर कार्ड में दिया हुआ है। तो हम कुछ एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताने वाले हैं CSIR NET Physical Science की percentile बेस्ड पे कि किस percentile से अबो पे आपका जेआरएफ हो जाएगा और किससे कम percentile पे है वो, मतलब किस किससे ऊपर है वो एलएस होगा। और कैटेगरी वाइज हम डिस्कस करेंगे और इसके साथ में मैं आपको एक फार्मूला भी बताऊंगा जिस फार्मूले को आप देखते हुए अपनी रैंक को है वो आपकी एग्जैक्ट रैंक पता कर पाओगे कि आपकी एग्जैक्ट रैंक ये है। ठीक है, अब बात ये है कि जो जनरल के लोग हैं, जो अनरिजर्व कैटेगरी है, उनके लिए तो एग्जैक्ट रैंक हंड्रेड के आस हंड्रेड वन टेन के आसपास है तो उनका जेआरएफ होगा। ठीक है, उसके बाद में जैसे बात करेंगे अपन अन मतलब रिजर्व में जैसे ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, तो उसके अंदर फिर ये सेम प्रोसेस नहीं रहेगा कि भाई हंड्रेड के ऊपर वन ट्वेंटी वन, ऐसा नहीं है ना। उसमें फिर क्या होगा कि फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड तक है वो आप आ, है जेआरएफ में आ सकते हो। तो मैं आपको कुछ कट ऑफ बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं CSIR NET Physical Science science July 2024 cut off in percentile. Okay, चलिए, तो ये अपनी कैटेगरीज होगी जेआरएफ के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए, सॉरी जेआरएफ के लिए, एलएस के लिए, unreserved, EWS, OBC, SC, ST and PWD. Okay, तो सबसे पहले अगर हम बात करें जेआरएफ की, तो जेआरएफ की जो percentile के अंदर कट ऑफ है वो 99.60 जाएगी, है ना। 99.60 मैंने ऐसा क्यों बोला, इसे फिक्स क्यों बोला 99.60 के ऊपर वाले ही जेआरएफ हो पाएंगे अनरिजर्व्ड के लिए। मैं फॉर्मूले से आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि 99.60 तक जिनके percentile है उनकी रैंक 100 तक है और 100 से ज़्यादा है वो अनरिजर्व्ड के जेआरएफ नहीं होंगे। जिसकी रैंक 100 तक है वहां तक ही है वो उनका जेआरएफ होगा। ठीक है, अनरिजर्व्ड में जिसकी रैंक 100 तक है उसका जेआरएफ हो सकता है, 100 के बाद में चांस बहुत कम, मैक्सिमम कह सकते हैं 110 तक। ठीक है, तो अनरिजर्व्ड के लिए अनरिजर्व्ड के लिए जिनके नंबर है वो 99 पॉइंट percentile है वो 99.60 तक है, उनकी रैंक 100 के आसपास हो रही है और वो है अनरिजर्व्ड में जेआरएफ हो सकता है। उससे अगर कम आपके percentile है तो आपकी जेआरएफ नहीं होने वाली। ठीक है, बात अगर ईडब्ल्यूएस की करें तो ईडब्ल्यूएस के अंदर seventy ninety seven point nine five ninety seven point nine five percentile से ऊपर जिनके percentile है उनका है वो आराम से जेआरएफ हो जाएगा। 97.95 के वो जिनके भी ईडब्ल्यूएस के अंदर percentile है उनका जेआरएफ हो जाएगा। ओबीसी की अगर बात करें तो ओबीसी के 98.05 percentile से है वो जिनके percentile है उनका जेआरएफ हो जाएगा। ये 98.05 का अपन कैलकुलेशन करके देखेंगे बार कि कितना रैंक बनता है। लगभग रैंक की अगर बात करें तो 500 के आसपास रैंक है, ठीक है। तो जिनकी रैंक बताऊंगा रैंक कैसे निकालते हैं। एससी की अगर बात करें तो 90.61 percentile है वो जिनके percentile है उनका है वो जेआरएफ हो जाएगा। एसटी की अगर बात करें तो 90.02 से वो जिनके percentile है उनका है वो जेआरएफ हो जाएगा। पीडब्ल्यूडी की बात करें तो 86.25, 86.25 के अबो जिनके percentile है उनका है वो जेआरएफ हो जाएगा, ठीक है। ये एग्जैक्ट मैं बता रहा हूँ, इसके आसपास ही कट ऑफ रहेगी, आप देख लेना। आ, फिर अगर हम बात करें कि अपने एलएस की, तो एलएस के लिए अनरिजर्व के लिए 96.95 से वो जिनके percentile है उनका लेक्चरशिप के लिए वो लोग एलिजिबल हैं, हो जाएंगे एक्सपेक्टेड। और ईडब्ल्यूएस की अगर बात करें तो 93.30 से अब वो जिनके percentile है उनका ईडब्ल्यूएस में एलएस हो जाएगा। और जिनके 93.80 के आसपास percentile है उनका ओबीसी में एलएस कंफर्म है। जिनका 93.80 से वो जिनके percentile है उनका ओबीसी के अंदर एलएस हो जाएगा। एससी की अगर बात करें तो 86.01 से अगर अब वो आपके percentile है तो आपके एससी के अंदर एलएस हो जाएगा। एसटी की अगर बात करें तो 85.20 से अगर आपके अब वो percentile है तो आप एलएस आपका कंफर्म है, हो जाएगा। और अगर आप पी पीडब्ल्यूडी में हो तो आपका 85.10 से अगर आपके वो मार्क्स अगर आ रहे हैं तो सॉरी percentile है अगर, तो आपका एलएस हो जाएगा। ये एक्सपेक्टेड है, इसके आसपास ही है वो कट ऑफ रहने वाली है। अब मैंने ये 99.60 क्यों बोला है, इसके पीछे का रीजन बताता हूँ। देखो, how to predict your rank, तो एक फॉर्मूला है, your rank is equal to 250.75 into hundred minus your percentile. तो इस फॉर्मूले के तहत आ, देखो मान लेते हैं कि आपके जो percentile है वो कितना है 99.34। अब मैंने क्या बोला 99.60 है वो जनरल की आ, रहेगी, percentile cut off रहेगी 99.60। तो आप जिस मान लीजिए 99.34 है अगर आपके नंबर, तो 99.34569 987 है, तो आपकी जो रैंक है आप यहाँ पर वैल्यू पुट करोगे your percentile 100 minus your percentile और इंटू आप इससे मल्टीप्लाई करोगे तो जो आपकी रैंक बन रही है वो बन रही है 198। और 198 रैंक है वो बहुत मतलब दूर है हंड्रेड से, तो जनरल वालों के लिए 99.34 भी अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो भी आपकी है वो जेआरएफ नहीं होने वाली है। एटलीस्ट आपको 99.60 मार्क्स आएंगे तभी आपकी जेआरएफ होगी, तभी आपकी रैंक है वो हंड्रेड से हंड्रेड के अंदर होगी और हंड्रेड के अंदर आपकी जेआरएफ हो पाएगी। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ से आपने आ, समझा होगा। चलो एक मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ कि जैसे मान लीजिए, अब मैंने इतना ये डिफरेंस क्यों बताया आपको इतना यहाँ पर कि भाई नाइन्टी सेवन ऐसे, इसलिए क्योंकि जो 99.60 है ना, यहाँ तक तो इससे अबो जिनके percentile है, चाहे वो एससी में है, चाहे वो एसटी में है, चाहे वो पीडब्ल्यूडी है, चाहे वो ओबीसी है, चाहे वो ईडब्ल्यूएस है, ठीक है, जिनके मार्क्स 99 पॉइंट, जिनके percentile 99.60 से अबो है, वो सारे के सारे अनरिजर्व में होंगे, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम बात ईडब्ल्यूएस की करें तो ईडब्ल्यूएस के अंदर वो लोग ही होंगे जिनका ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है। तो अब मान लीजिए 101वीं रैंक किसकी है, कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसका जो ओबीसी में है, तो वो ईडब्ल्यूएस में काउंट नहीं होगा, ठीक है। और मान लीजिए कि 110वीं रैंक कोई ऐसा इंसान होगा जो अनरिजर्व्ड है, उसका तो वैसे भी जेआरएफ नहीं हो रहा है। तो अब सिर्फ और सिर्फ उन 101, 101 से लेके मान लीजिए 300 400 तक, इनमें से वो वो लोग ही सेलेक्ट किए जाएंगे जिनकी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है। तो मैंने ये जो 99.75 का बताया है, तो लगभग ये साढ़े पाँच सौ छः सौ के आसपास ये कट ऑफ जा रही है, सॉरी साढ़े पाँच सौ छः सौ के आसपास रैंक जा रही है। तो साढ़े पाँच सौ छः सौ तक रैंक मतलब क्या हो गया, हंड्रेड के बाद ये वो वो लोग ही है छः सौ रैंक तक जो ईडब्ल्यूएस में है, उनका आराम से जेआरएफ हो जाएगा। 98.05 का मतलब 500 के आसपास रैंक है ओबीसी के अंदर है। तो हंड्रेड के बाद में 101 से लेके 500 तक के जो ओबीसी है वो है वो इस कैटेगरी में आ जाएंगे। इसलिए परसेंटेज में मैंने इतना डिफरेंस रखा है यहाँ पर, ये 90 एससी के लिए तो अब क्या हो गया 2000 रैंक तक आराम से, मतलब 1800 तक की रैंक अगर है तो अब क्या हो गया 100 के बाद में एससी के वो लोग जिनकी जिनके नंबर है वो इतने आ रहे हैं, तो उनमें सिर्फ वो वो ही सिलेक्ट होंगे, तो अपने आप से ही है वो 90 तक पहुंच जाएगी percentile यहाँ पर, ठीक है। तो एक बार ये आप ध्यान रखना कि अगर आपके मार्क्स जनरल के लिए 99.60 से ज़्यादा, ईडब्ल्यूएस के लिए 97.595 से ज़्यादा, ओबीसी के लिए 98.05 से ज़्यादा, एससी के लिए 90.61 से ज़्यादा, एसटी के लिए 90.02 से ज़्यादा, पीडब्ल्यूडी के लिए 86.25 से अगर ज़्यादा आएंगे तो ही आपकी जेआरएफ होगी। और अगर एलएस की बात करें तो एलएस की कट ऑफ मैंने आपको बताई है 96.95, 93.30, 93.80, 86.01, 85.20 एंड 85.10, ये percentile के अंदर है। इसके ऊपर आपके अगर percentile है तो आपकी एलएस हो जाएगी, ठीक है, ओके। और एक और चीज़, अगर आप ये सारी कैलकुलेशन नहीं करना चाहते, फॉर्मूला अप्लाई नहीं करना चाहते, तो IFAS का, IFAS की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक प्रेडिक्टर है, रैंक प्रेडिक्टर, वहाँ जाके अपनी रैंक प्रेडिक्ट कर सकते हो, ठीक है। और इस फॉर्मूले से भी आप अपनी रैंक है वो पता कर सकते हो, ठीक है। ये तरीका है रैंक पता करने का। Okay, thank you so much.